नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था, हम 1983 विश्व कप विजेता भारतीय टीम के सदस्यों पर एक सीरीज लेकर आएंगे। तो हम आ गए हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे सैय्यद किरमानी के बारे में, जो पूर्व भारतीय बल्लेबाज हैं और विकेट कीपर भी। किरमानी का जन्म 29 दिसंबर सन 1949 को मद्रास में हुआ था। इनका पूरा नाम सैयद मुज्तबा हुसैन किरमानी है। इनके बेटे का नाम सादिक किरमानी है। सैय्यद किरमानी ने भारत के लिए खेलते हुए कई मैचों में अच्छी बल्लेबाजी कर अपनी टीम को जिताया है, तो कभी विकेट के पीछे से भी इन्होंने अपना योगदान दिया है। किरमानी ने 24 जनवरी सन 1976 को अपने करियर का पहला टेस्ट मैच न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था और 21 फरवरी सन 1976 को इन्होंने अपना वनडे डेब्यू किया। किरमानी ने सन 1983 क्रिकेट विश्व कप में सर्वश्रेष्ठ विकेटकीपर का पुरस्कार जीता। इन्होंने फाइनल मैच में वेस्टइंडीज के फाउड बेकर्स का कैच पकड़ा था। इन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले दौर के मैच में 3 कैच पकड़े थे और साथ में 2 स्टंपिंग भी की थी। जिम्बाब्वे के खिलाफ ही किरमानी ने कपिल देव के साथ मिलकर नौवें विकेट के लिए 126 रन की साझेदारी भी की थी। सैय्यद किरमानी के इन आंकड़ों से पता चलता है कि वह विश्व कप विजेता भारतीय टीम के लिए कितने अहम सदस्य थे। किरमानी निचले क्रम के एक भरोसेमंद बल्लेबाज थे और इनका काम विकेट कीपिंग और निचले क्रम में बल्लेबाजी करना ही था। इसके वजह से इन्होंने अपने क्रिकेट कैरियर में केवल 49 वनडे मैच ही खेले और 373 रन बनाए, साथ ही 27 कैच पकड़े और 9 स्टंपिंग भी की। वनडे में इनका बेस्ट स्कोर है 48 रन पर नाबाद। किरमानी ने अपने टेस्ट करियर में 88 मैच खेले, जिसमें 2759 रन बनाए और 2 शतक भी लगाए, 12 अर्धशतक भी लगाए। 102 रन इनका बेस्ट स्कोर रहा। किरमानी के नाम टेस्ट क्रिकेट में एक विकेट भी है। इसके साथ ही टेस्ट क्रिकेट में इनके नाम 160 कैच और 38 स्टंपिंग है। सैय्यद किरमानी ने भारत के लिए 1976 से 1986 तक क्रिकेट खेला। इन्हें साल 1982 में पद्मश्री के सम्मान से भी सम्मानित किया गया। 2015-16 में इन्हें colonel C K Naidu life time achievement award के सम्मान से भी सम्मानित किया गया। इन्होंने कर्नाटका टीम के लिए घरेलू क्रिकेट खेला था।